दोस्तों, गाय भैंस को या पशु को गोबर का बंध पड़ जाता है तो बड़ी भारी समस्या होती है। इसके ऊपर आज की video में दो ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो आसानी से आपके यहाँ मिल जाएंगी। दोनों चीज़ें ये आप देख भी रहे होंगे, एक तो ये देख लें और एक ये देख लें। दोनों चीज़ें बड़ी आसानी से मिल जाएंगी और पशु का मैं ऐसा कह सकता हूँ कि 99% गोबर का बंध खुल जाता है, चाहे कितने दिन से लगा हुआ हो। इससे पहले भी एक video हमने बनाई थी, उसमें एक चीज़ बताई थी मुसब्बर, वो बहुत से लोगों को मिलती नहीं। तो मेरे पास लोग फ़ोन करते हैं, तो फ़ोन करने की ज़रूरत नहीं। आज की video यदि आपने पूरी देख ली और इन दोनों चीज़ों को मैं से किसी एक फार्मूले को आपने ट्राई कर लिया, दो फार्मूले इसमें बताऊंगा, तो निश्चित ही गाय भैंस के गोबर का बंद खुल जाएगा। तो दोस्तों, सबसे पहली जो चीज़ है वह है कोरफड एलोवेरा जिसको बोलते हैं, घृत कुमारी जिसको बोलते हैं, यह हमें लेना है। कितनी मात्रा में लेना दोस्तों? यह हमें 400 ग्राम की मात्रा में लेना है। अब ये कच्ची अवस्था में मिलता है, जैसा चित्र में आप देख रहे हैं, पत्ते के जैसा आपको मिलेगा। पत्ते को नीचे से हम काट लेंगे। काटने के बाद पत्ते के ऊपर जो छिलका होता है, उस छिलके को आलू छीलने वाले चाकू से हम उतार लेंगे और उतारने के बाद उसके बीच में जो गूदा बचता है वह गूदा लेना हमें 400 ग्राम। दूसरी जो चीज़ लेनी इसके साथ वो लेना हमें साधारण नमक। ये कितना लेना है? यह लेना हमें 100 ग्राम। इन दोनों चीज़ों को खूब अच्छी तरह से मिलाकर और लगभग 500 ग्राम पानी लेकर उसमें मिलाकर अपने पशु को पिला देंगे। यदि पशु आसानी से पी ले तो बहुत ठीक है, और यदि आसानी से ना पिए तो नाल या ढरके के द्वारा पिला सकते हैं। लेकिन नाल देने का तरीका विशेष रूप से एक्सपर्ट आदमी से नाल दिवाएं, क्योंकि नाल देते समय कई बार लोग गलती कर देते हैं, पशु का जीभ पकड़ लेते हैं और जीभ पकड़कर उसके मुंह के अंदर डालते हैं, और जब जीभ पकड़कर उसके मुंह के अंदर डालते हैं तो कई बार दूसरी समस्या खड़ी हो जाती है कि पशु को ड्रेंचिंग नमूनिया हो जाता है। यदि उसके फेफड़ों में चला गया तो वह भारी समस्या हो जाएगी। तो नाल देते वक्त इस चीज़ की सावधानी रखें और पशु अपने आप पी ले तो बहुत ही अच्छा। तो यह था फार्मूला नंबर एक, जिससे आप अपने पशु के गोबर का बंद खोल सकते हैं। और दूसरा जो तरीका, दूसरा तरीका बिल्कुल ही आसान है। इसमें हमें क्या करना है, इसमें हमें भैंस का गोबर लेना है। भैंस का गोबर चौथ जिसको बोलते हैं देसी भाषा में, उसको हम पानी में मिला लेंगे और पानी में मिलाकर उसको छान लेंगे, बिल्कुल बारीक छलनी से या सूती कपड़े से छान लेंगे। और छानने के बाद जो पानी बचता है उस पानी की मात्रा पशु के वैसे तो शरीर वजन के हिसाब से होनी चाहिए, एक से डेढ़ लीटर पानी अपने पशु को हम पिला देंगे तो एक ही खुराक में पशु के गोबर का बंद खुल जाएगा। आजकल यह पता नहीं समस्या ज़्यादा होने लगी या क्या बात हो रही है कि बहुत सारे कमेंट आते हैं और बहुत सारे फ़ोन भी आते हैं, तो फ़ोन करने की ज़रूरत नहीं है।
आपको यह चीज़ें समझ में आती तो आप इसको करें, नहीं तो डॉक्टर से सलाह करें, क्योंकि गोबर का बंध कई बार जानलेवा तक हो जाता है। तो दोस्तों इस प्रकार यदि आपके पशु के साथ गोबर के बंध की समस्या तो आप इन दोनों में से कोई एक इस चीज़ को दोबारा सुन लें, ट्राई कर सकते हैं और अपने पशु के गोबर का बंध खोल सकते हैं। video आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जो भाई बहन पहली बार इस चैनल की video देख रहे हैं, सब्सक्राइब लिखा बेल का बटन दबा लें। अपनी वाणी को विराम देता हूँ, धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।